राधे राधे सभी को, जय श्री कृष्णा। कैसे हो? मस्त और बढ़िया। क्या बात है, काफी दिनों बाद, काफी समय बाद हम लोग आपसे मिल रहे हैं। आई थिंक मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे तरीके से मेहनत कर रहे होंगे। मेहनत करनी है, बिना मेहनत लाइफ में कुछ भी हासिल नहीं कर सकते। ये बात मैं हमेशा आपको कहता हूं कि आपके पेरेंट्स के सपनों को, आपके खुद के सपनों को अगर आपको साकार करना है तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी। बिना मेहनत कुछ भी लाइफ में मिलने वाला नहीं है, ये सोच लो। बिना मेहनत कुछ भी हासिल नहीं होता है। अगर आप ये सोच रहे हो कि बैठे बैठे आज आपकी लाइफ में आपका सिलेक्शन हो जाए, तो ये सबसे बड़ी गलतफहमी है और ये ना तो आज होगा ना ही कल होगा। अगर आपको अपना सिलेक्शन करवाना है, चाहे आपको बोर्ड में फर्स्ट आना है, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत नहीं, रात दिन एक करके मेहनत करनी पड़ेगी, तब कहीं जाके आपका सिलेक्शन होगा और आपके सपने साकार होंगे। देखिए प्यारे बच्चों, आप सब लोग बहुत बढ़िया, बहुत मस्त और बहुत अच्छे होंगे। इसी दुआओं के साथ आपसे आज मैं मिल रहा हूं कुछ बातें, कुछ चीजें बताने के लिए। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे तीन परिवार जुड़े हुए हैं। सबसे पहला परिवार हमारे KSF फैमिली का है, KSF पाठशाला का है, जो हम लोगों को बनाया है। उसके बाद में दूसरा परिवार हमारा स्कूल का है, जहां पे मैं पढ़ा था और जहां पे मेरे बड़े भाई भी पढ़ा के गए हुए, सवाई जी सर और भाभी जी सर। एक और परिवार है जो इनडायरेक्टली तरीके से मेरे यूट्यूब चैनल और मेरे दोनों भाई जहां पे अभी पढ़ा रहे हैं, म्यूर फैमिली से जुड़ा हुआ है। तो ऐसा कह सकते हैं कि हम लोग कहे, यानी कि भाभी जी सर, सवाई जी सर तो आपसे डायरेक्टली जुड़े हुए हैं, लेकिन ये छोटा भाई आपका इनडायरेक्टली आपसे जुड़ा हुआ है। तो आपको कुछ चीजें बताने के लिए, कुछ तरीके और मेथड बताने के लिए आपके सामने मैं प्रेजेंट हूं। देखिए, हमारा जो सेशन चल रहा था फिजिक्स का, वो कुछ दिनों से रुक गया था। रुकने का कुछ रीजन था, वो रीजन भी आपको आगे आने वाले समय में बताएंगे। सबसे पहले ट्राई करेंगे ये सेशन जो है, अभी वापस पढ़ाने का सेशन शुरू करेंगे। मैं मोटिवेशन सेशन नहीं लेने वाला हूं, ध्यान रखना। आप लोग देख रहे होंगे एक सर ने मोटिवेशन लिख दिया, इसका मतलब सर मोटिवेशन ही करेंगे, पढ़ाएंगे नहीं। अरे ये ऐसी बात नहीं है बेटा। मैं क्या कह रहा हूँ कि मैं आपको मोटिवेशन इसलिए ले रहा हूं कि अभी मैं अगर आपके सामने लेक्चर लग रहा, आप कहते सर क्या यार कितने दिन बाद मिल रहे हो सर, देखो वापस वही पढ़ा। यार पढ़ाई तो करते रहो, पर मन लगा के, दिल लगा के, तन लगा के करो, तब कहीं जाके सफलता मिलेगी, वरना सफलता तुम्हें नहीं मिलने वाली। तो आज की कहानी को स्टार्ट करते हैं, छोटे से कहानी से शुरू करेंगे, फिर थोड़ा आगे बढ़ेंगे और फिर थोड़ा आगे बढ़ के समाप्त कर देंगे। आई बात बेटा समझ में कि नहीं? अरे बेटा आई ना बात समझ में। अरे बोलो बच्चा, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। इसी कहानी के साथ शुरू करते हैं। देखिए मेरे प्यारे बच्चों, अभी वन सेशन कंप्लीट हो चुका है। सर क्या कहना चाहते? मेरे कहने का मतलब है, अगर आप पूरी प्लानिंग एक साल के लिए करते हो तो उसमें से टू मंथ्स या टू मंथ्स फिफ्टीन डेज यानी वन वन फोर्थ कंप्लीट हो चुका है। उसमें आप लोगों ने क्या सीखा, क्या किया, वो आपको एनालिसिस करना चाहिए और आपको आगे कितनी मेहनत की जरूरत है और कितना काम करने की जरूरत है, ये सबसे पहली चीज आपको एनालिसिस इतने समय में करनी चाहिए। और दूसरी चीज, आप अपनी प्लानिंग बनाइए, शेड्यूल बनाइए, कहां आपकी दिक्कत आ रही, आपकी गलतियों को नोट डाउन करिए, आपके टीचर्स के साथ में डिस्कस करिए जो आपके टीचर्स है। और मेरे को कहने की जरूरत नहीं है, जहां बाबूजी सर होते वहां मोटिवेशन नहीं आता, वहां ऑटोमेटिक एनर्जी फुलफिल हो जाती है। चाहे मेरा बड़ा भाई सवाई जी सर क्यों ना हो, उनके लिए उनकी क्लास में कोई मोटिवेशन या कोई चीज नहीं चाहिए होती है। और रही बात मेरी क्लास की, मैं तो हमेशा पावरफुल ही दिखता हूं। तो कहने का मतलब क्या हुआ मेरे प्यारे बच्चे, मेरे प्यारे लाडू, मैं ये कहना चाहता हूं बच्चों कि आप लोगों को बिल्कुल तरीके से प्लानिंग के साथ चलना है। आपको जो चैप्टर डिफिकल्ट लगते हैं उनको बार बार पढ़ो, जो इजी लगते हैं उनको एक बार पढ़ के छोड़ दो, उनके शॉर्ट नोट्स बना के रख दो। जब एग्जाम टाइम आएगा तब उनको देखना। अभी केवल और केवल आपको जो चीज देखनी वो डिफिकल्ट चीजों पे फोकस करना है, चाहे वो फिजिक्स, चाहे वो केमिस्ट्री, चाहे वो बायो, और उसके साथ में दो सब्जेक्ट और होते हैं, हिंदी और इंग्लिश। मैं क्यों कह रहा हूं हिंदी और इंग्लिश का, क्योंकि अगर इसमें मार्क्स नहीं आए ना तो तुम जो सपना सोचते हो ना फर्स्ट आने का, मेरिट में आने का, राजस्थान बोर्ड में, जैसे पिछली बार मयूर फैमिली में एक लड़की सेकंड आई थी शायद, बहुत अच्छा लगा था कि हमारे ग्रामीण इलाकों से, हम जहां रहते हैं ग्रामीण इलाकों से, वहां पे उनके परिवार से कोई बच्चा मेहनत करके आगे बढ़ता है तो बड़ा अच्छा लगता है। तो दुनिया में कोई भी चीज इंपॉसिबल नहीं है। सब सोचते हैं फर्स्ट आने का, क्या सौ लोग फर्स्ट आते, क्या हजार लोग फर्स्ट आते हैं क्या? सर ऐसा तो नहीं होता है। तो कितने लोग फर्स्ट आते हैं? ओनली फॉर वन। कितने लोग आते हैं? ओनली फॉर वन। एक लड़का या एक मेरी बहन फर्स्ट या टॉप करती है, वही क्यों करती है? द क्वेश्चन इज दैट वही क्यों करती है? वो इसलिए करती है क्योंकि तो मैं क्या कह रहा था, तो मैं मेरी बात को वापस वहीं से शुरू करता हूं कि कितने लोग टॉप करते हैं। एक बच्चा ही टॉप करता है। क्यों? क्योंकि वे लोग लगे रहते हैं, मेहनत करते, दिन रात मेहनत करते। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है उनकी मेहनत के पीछे किसी और की मेहनत है, उनके पिताजी, माताजी या उनके परिवार के किसी सदस्य की मेहनत है जो दिन रात लगे होते हैं, पूरा पसीना बहा के पैसा कमा के उनके ऊपर लगाते, तभी वह कहीं जाके सक्सेस होते हैं। तो आप लोग भी अपना टारगेट बनाओ। एक बार की बात बताता हूं मेरे प्यारे बच्चों, एक छोटा सा झिंगूर था आपकी तरह, बिल्कुल नन्ना मुन्ना प्यारा सा, बिल्कुल एकदम प्यारा प्यारा सा झिंगूर था। ये देखिए आपकी तरह बिल्कुल एकदम गोरा चिट्टा, ठीक है, ये देख रहे हो ना आप। और इसके बड़े बड़े काले काले से बाल, ये काले काले बाल, ओहो ओहो ओहो, तो बड़ा खूबसूरत सा लग रहा होगा, आप लोग भी समझ के होंगे। और उसके बाद में 5 किलो फेयर लवली और 20 किलो पाउडर लगाने के बाद अति सुंदर दिख रहा होगा नन्ना मुन्ना बालक। उस नन्हे बुलक, नन्हे मुन्ने बालक ने अपने पिताजी को जाके कहा, डियर डैड। अरे हमारे डैड वैड कुछ नहीं होता। उसने कहा, पिताश्री बापूजी बात ऐसी है कि मेरे से पढ़ाई नहीं होने वाली। ये सोच के पिताजी बड़े टेंशन में आ गए। क्या कहा कि पिताश्री हमसे पढ़ाई नहीं होने वाली है। और ये सोचकर पिताश्री बड़े टेंशन में आ गए कि यार ये नई समस्या कहां से आ गई। पिताश्री जो थे एक बड़े मजदूर किसान थे, वो 3 या 4 जगह काम करके मेहनत करते और अपने परिवार का घर भी चलाते और साथ में उस बच्चे की पढ़ाई भी करवाते। उसका सपना था, वो पिता सपने देखता था कि मेरा बेटा एक दिन डॉक्टर, इंजीनियर, अच्छी कंपनी में जाके, गवर्नमेंट में जाके काम करे और बहुत भला और नेक काम करे, डॉक्टर बनके या इंजीनियर बनके। अब वो बड़ा टेंशन में आ गया। रात भर उसने सोचा, उसको नींद तक नहीं आई कि मैं जिस बच्चे के लिए रात दिन मेहनत करता हूं और वो कह रहा है कि मेरे से नहीं हो पाएगा। उसने हिम्मत हार दिख गया। उसने अपने बच्चे को बुलाया सुबह और समझाया, देख बेटा तेरा मन करेगा, बार बार विचलित होगा, तू ये नहीं कर सकता, लेकिन तू ट्राई कर, तू अपनी मेहनत पे डटा रहे। जैसे मैं दिन रात मेहनत करके पूरा पसीना बहा के पैसा कमाता हूं और फसल उगाता हूं, उसको बेचता हूं, दूसरी जगह जाके काम करता हूं, तो फिर कहीं जाके पैसा आता है और उससे तेरी पढ़ाई होती है। तू मेहनत कर, आज जो काम मैं कर रहा हूं मैं नहीं चाहता कि तू ये करे। क्या कहा उसने? आज जो काम मैं कर रहा हूं मैं ये नहीं चाहता कि तू करे, इसके लिए दिन रात लग जा, मेहनत कर और तू प्रयास करेगा तो सफल जरूर होगा।
ये सुनकर उसके अंदर इतना दिमाग के अंदर मोटिवेशन की छोड़ो, वो तो एकदम से है ना हिल गया कि यार ये बात है, हमारे पिताश्री इतनी मेहनत करते, इतना काम करते। बस उसने लगन ठानी और उसने सोचा कि आज से जीवन का एक ही लक्ष्य। क्या कहा? आज से जीवन का एक ही लक्ष्य, जब तक अपने पेरेंट्स के सपने सच नहीं हो जाते तब तक रुकेंगे नहीं। मेहनत करते रहो, डटे रहो, लगे रहो। जीवन का कोई शॉर्टकट नहीं होता, पढ़ाई का भी कोई शॉर्टकट नहीं होता। आप दिन रात मेहनत करो, एक दिन सफल होंगे और जरूर होके दिखाओगे, ये मेरी गारंटी है। रुकना नहीं है, थकना नहीं है, ये ध्यान रखना। रुकता वही है, हारता वही है जिसमें ताकत नहीं होती है या जो मरा हुआ इंसान होता है। क्या तुम मरे हुए हो? क्या तुम्हारे अंदर जीवन चल रहा है? क्या ये सांस तो चल ही रही होगी? तो फिर जीवन किसके लिए जी रहे हो? अपने पेरेंट्स के लिए जियो। पूरी दुनिया से दूर हो जाओ। जिस काल्पनिक दुनिया में, जिस मोबाइल में खोए हो, सर आप कब से लेके खड़े हो? इसलिए खड़ा हूं कि मैं आपको समझाना चाहता हूं, इसके अंदर खोए हुए हो ना, यहां से बाहर निकलो, रियल लाइफ को जियो, अपने खुद को जियो, अपने सपनों को जियो, अपने पेरेंट्स के लिए जी। और जिस दिन तुम ये कर लोगे, उस दिन मैं कहता हूं कि कुछ स्ट्रगल तुम्हें मिलेगा, कुछ तकलीफ होगी, कुछ दुख होगा, लेकिन एक समय आएगा तुम करके दिखाओगे। मैं ये कहता हूं यू कैन डू इट. ये जो मैंने बैनर लगा रखा है ना, ये इसलिए नहीं लगा रखा है, इस पे क्या लिखा हुआ है, थोड़ा ध्यान से कैमरामैन जूम कर दे भाई। यू कैन डू इट, तुम कर सकते हो, तुम्हें रोकने वाला कोई नहीं है। मैं आपको एक ही बात कहता हूं कि आपको रोकने वाला एक ही इंसान है, कौन है? आप खुद, आपकी नेगेटिव थिंकिंग, आपका नेगेटिव माहौल, और उसको बनाते कौन हो? आप लोग। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आप पढ़ाई में पीछे रह रहे हो, सर्कल चेंज करो, माहौल चेंज करो, दोस्त चेंज करो, जो चेंज करना है करो, लेकिन आप करके दिखाओ, रुको मत। और जो रुक गया वो हार गया। रुक जाना नहीं तू कहीं हार के। तो कहने का मतलब है, इतना अच्छा तो नहीं गाना आता, भावेश सर और सवाई सर मेरे से अच्छा गाते हैं, लेकिन कहने का मतलब है आपको रुकना नहीं है, मेहनत करनी है, करनी है, करनी है और करते रहना है। गिरोगे वापिस खड़े हो जाओ, गिरोगे वापिस खड़े हो जाओ। कितनी बार जीवन तुम्हें गिराएगा। आज पता है क्लास ली तब आपको रियल में मानना नहीं होगा कि ये जो ट्रांसमीटर है, मैं आपको एक सेकंड बताता हूं कि सर हम आपसे मोटिवेशन कैसे सीखें। देख प्यारे बच्चों, प्यारे गुड़िया, ये देखो, ये ट्रांसमीटर है मेरे पास में। ये ट्रांसमीटर आज पांच बार क्लास मैंने यहाँ पे आया हूं और पांच बार ये बंद हो गया। मैंने बोला बच्चों के सामने जाना है तो जाना है, भले चाहे कुछ भी हो जाए। तो आज मैं ये रात को सेशन बना के मॉर्निंग में अपलोड करूंगा और आपके सामने ये सेशन आएगा, देखना। क्यों कि मन के अंदर ठान लिया तो रोकने वाला कोई नहीं। लेकिन तुम ठान लेते हो और जैसे ही घर पहुंचते हो बढ़िया से चालीस पैंतालीस रोटी खाई और भगवान जाने कई सपनों में सो गए, कुंभकर्ण की नींद बन के सपने ऐसे देखते हो कि बस ये पढ़ाई दूर हो जाए बेटा। और जिस इंसान ने पढ़ाई से दूर होना सोच लिया ना, वो जीवन में बहुत तकलीफें सहन करेगा। तुम लोग क्या सोचते हो कि जीवन आसान है? अब बड़े मजे से चलता है जीवन।
जब हमारी उम्र के हो जाओगे ना, ये चेहरा खुश दिखता है ना, हमारा हो चाहे भावेश सर का हो चाहे सवाई सर का हो, इसके पीछे अगर आप जाओगे ना तो आपको पता चलेगा कि इसके पीछे क्या है, कितनी कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स होती है। हर इंसान की लाइफ में बहुत सारी दिक्कत होती है, लेकिन प्रयास सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। अरे मेहनत करोगे कि नहीं करोगे बोलो, अरे बोलो बेटा करोगे ना, वेरी गुड, बहुत अच्छा लगा। इसी तरीके से आप प्रयास करिए, आप जीवन में जरूर सफल होंगे। कुछ ही दिनों में आपके सामने एमसीक्यू का सेशन आ रहा है, बोर्ड और राजस्थान बोर्ड के और NEET को मिला क्या है। एक चीज और बता देता हूं, कुछ ही दिनों में अपनी ऐप भी आ रही है बेटा, p j sir physics के नाम से, आप सभी के आशीर्वाद से कुछ ही दिनों में आ जाएगी। वैसे आ तो गई है, लेकिन इसको मैं कहते हैं ना कि अभी तीनों भाई साथ नहीं बैठ पा रहे, और जिस दिन तीनों भाई साथ बैठ गए उस दिन मैं इसको जो है वो लॉन्च करा दूंगा, क्योंकि मेरी लाइफ में तीनों भाइयों के अलावा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। क्योंकि भावेश सर का और सवाई सर का जितना रोल मेरी लाइफ में है, मैं कभी कहना नहीं चाहता। कुछ चीज़ें ऐसी होती जो बताना नहीं चाहते, जैसे आप लोग होते हैं ना, आपकी लाइफ में हिडन पार्ट भी होता है जो फैमिली को नहीं बताते हो। देखो बड़ा हंस रहा है, दांत निकाल रहा है बेटा, देख। अरे मेरे कहने का मतलब है लाइफ में बहुत सारी चीजें होती है जो आप लोग भी छुपाते हो, पर वो गलत चीजें होती है, ठीक है, उसके बारे में बात नहीं करूंगा। तो मैं कहना चाहता हूं कि मेरे लाइफ में इन दोनों पिलर्स है मेरे, इनका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। तो p j sir physics के नाम से कुछ ही दिनों में आप हो रही है। किस लिए फ्री एजुकेशन, ये रुकने वाला नहीं है प्रिंस, ध्यान रखना। उसके बाद में दूसरा सर, सर आप उधर क्यों देख रहे हो? मैं ये देख रहा हूं कि बैटरी का सेल ना रुक जाए, ये क्लास ना रुक जाए, इसीलिए मैं देख रहा हूं मेरे बच्चे। उसके बाद में आपकी एक वेबसाइट आएगी p j sir dot in के नाम से। काम कंप्लीट है, एवरीथिंग इज कंप्लीट, बस किसी कारण से कहीं पर पे स्ट्रगल कर रहा था, रुका हुआ था, घुस गया था किसी के अंदर। माइंड कुछ और नहीं सोचना मेरे बच्चे, समझा? बड़ा दिमाग चलता है तेरा, बेशरम कहीं का, ऐसा हो रहा है प्यारे कहीं का। <laughs> चलो आ जाओ बच्चों। तो ये बातें मैंने आपको बताई, आपको जीवन में ना कभी रुकना है ना कभी हारना है।
सेशन को एक कहानी के साथ शुरू कर सकते हैं।
तो जीवन है बच्चों, जीवन में बहुत सारी तकलीफ आती है, मस्त रहिए, खुश रहिए, अच्छे से खाना खाइए, अच्छा माहौल रखिए, अच्छे सर्कल रखिए, अच्छे विचार रखिए। और जब आपके पास में अच्छे विचार होंगे मेरे प्यारे भाइयों और प्यारी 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 बहनों, जिनके आशीर्वाद से आज मैं यहाँ पे, देखिए गर्ल्स की लाइफ में बहुत सारी दिक्कत होती है, आप लोगों को पता है, जो मेरी ऑफलाइन क्लास लेते हैं उन्हें पता है सर सबसे पहली चीज़ तो बोलते हैं वो गर्ल्स मोटिवेशन को बोलते हैं, क्योंकि इस दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है गर्ल्स, इनकी इज्जत और रेस्पेक्ट किया करो। लाइफ में कुछ काम नहीं कर सकते, दो काम कर लो बस जीवन में। तुम्हें कोई तकलीफ आए तो मेरे को कह देना, गर्ल्स की रेस्पेक्ट करना सीखो, और दूसरी चीज अपने माँ बाप को हमेशा प्रणाम करना सीखो। अगर जीवन में तुम अनसक्सेस हो जाओ तो मेरे को कह देना। आई बात समझ में? तो लाइफ में खुश रहने की ट्राई करो, मस्त रहने की ट्राई करो, अच्छा सोचो। जीवन में ऐसा सोचोगे तो अच्छे विचार आएंगे और अच्छा माहौल बनेगा और अच्छे बनोगे। और जो तुम सपने देख रहे हो, तुमसे ज्यादा तुम्हारे सपने कौन देखता है?
अरे तुमसे ज्यादा तुम्हारे सपने तुम्हारे पेरेंट्स देखते हैं कि वो दिन भर मेहनत करते, दिन भर ये सोचते हैं काश इस बार मेरी बच्ची का, मेरी प्यारी गुड़िया का, मेरे प्यारे बच्चे का, प्यारे नालायक का सिलेक्शन हो जाए। पर नालायक हो या कोई भी हो, वो भी कोशिश पूरी करते हैं। देखिए स्टूडेंट की भी गलती नहीं होती, मैं आपको ये कहता हूँ गलती होती है माहौल की। अगर आपका माहौल अच्छा है तो आप बिल्कुल कर सकते हो। तो मैं कहता हूँ आप जो सोचते हो ना वो आपसे पॉसिबल तो है, लेकिन उसके लिए थोड़ी मेहनत लगती। ठीक है प्यारे बच्चों, 10-15 मिनट का सेशन रखा था, आपसे मिलने के लिए मिल चुका हूँ। कुछ दिनों में आपके सामने एमसीक्यू का बहुत बढ़िया और तगड़ा सीरीज लेकर आ रहा हूँ, आपसे मिलूंगा। तब तक के लिए हम थोड़े दिनों के लिए नहीं कह सकते, एक दो दिन के लिए, और कुछ और चीज़ें थी मैं आपके सामने बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले मेरा बर्थडे भी गया, उसके लिए सभी लोगों ने जो विश किया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। उसके बाद आपके प्यारे बड़े और अच्छे भावेश जी सर का भी बर्थडे गया, आपने विश किया उनको, तो उनकी तरफ से मैं इस प्लेटफॉर्म पे आके आपको धन्यवाद देता हूँ। सर सवाई जी सर का बर्थडे आया नहीं, लेकिन सवाई जी सर को आप लोगों ने टीचर डे पे बहुत ज़्यादा प्यार दिया, सुना है मैंने मयूर वालों ने बहुत अच्छी, तो उनके लिए भी मैं आपको धन्यवाद देता हूँ। और उसके बाद हमारे भावेश जी सर को भी टीचर्स डे पे बहुत बड़ा प्यार मेरे को तो मिलता ही है, क्योंकि मैं तो बहुत सारे जगह से कनेक्टेड हूँ। तो सबका बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए, चाहे वो भावेश जी सर हो, सवाई जी सर हो या मैं हूँ। उसके बाद में एक और बात, एक छोटा सा भावेश, नन्ही मुन्ना सा भावेश आ गया हमारे लाइफ में। तो इस पार्ट के अंदर एक और कहते हैं ना, तूने मानी तूने मारी एंट्री या, तो एक छोटे से इंसान की एंट्री हो गई है। तो ये सब आप लोगों की दुआओं की वजह से हुआ। बहुत अच्छा दिन था भावेश सर के, उस दिन मैं साथ में था पूरे दिन, तो उस दिन उनका बर्थडे भी था और बर्थडे के दिन उनको इतना सरप्राइज मिला था, आई थिंक बहुत अच्छा था। तो भाई तेरे को भी बहुत बहुत बधाई। और आप सभी स्टूडेंट ने इतना प्यार हम तीनों भाइयों को दिया, ऐसे ही देते रहिए, हम आगे ऐसे ही बढ़ते ही रहेंगे, ठीक है। तो मयूर वाले टेंशन मत लो कि आप हमको नहीं जानते, मैं आपसे इनडायरेक्टली जुड़ा हुआ हूँ, क्योंकि आप मेरे दोनों भाइयों से जुड़े हुए हो और वो मेरे पिलर है, उनकी वजह से मैं आज यहाँ खड़ा हूँ, इस प्लेटफॉर्म पे खड़ा हूँ, मेरे को यहाँ लाने वाले वही है, तो मैं उनको नहीं भूल, भूल सकता। और उनसे जो कनेक्टेड है वो भी मेरे भाई और बहनें और मेरे दिल के जिगर के टुकड़े हैं। आई बात समझे प्यारे बच्चों? तो बहुत अच्छे से मेहनत करिए, आगे बढ़ते रहिए। इसी सेशन के साथ विदा लेते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। खुश रहिए, मस्त रहिए, अपने सपनों को साकार करिए, अपने पेरेंट्स जो सपने देखते हैं उनको साकार करने के बारे में जरूर सोचिए। और मैं कहता हूं एक दिन तुम सफल होंगे, आपको रोकने वाला कोई नहीं है। चलो बच्चों, बाय।